आज की हमारी कहानी है मेरी बहू का बर्थडे। बेला ने आँखें खोली और बड़ी फुर्ती से उठी। बाप रे, आठ बज गए, यह कैसे हो सकता है? मैं पिछले कई सालों से इतनी देर तक नहीं सोई हूँ, फिर आज कैसे हो गया? आज पाखी के स्कूल गई, रोहित को अब ऑफिस के लिए देर हो जाएगी, फालतू में अब उनकी बातें सुननी पड़ेगी। वह सब तो ठीक है, लेकिन माँ जी, वह दिन भर में कितनी बकबक करेंगी और मुझे इतनी देर कैसे सोने दिया उन्होंने? अब तक तो उन्होंने घर सिर पर चढ़ा लिया होगा, क्या हुआ होगा? बेला जल्दी से उठने लगी। रोहित खुश चेहरे के साथ आया, वह भी तैयार होकर। Good morning Bela. बेला क्यों उठी तुम, सो जाओ ना आराम से, मैं आज लंच कर लूँगा ऑफिस में। सच कहूँ तो मुझे जाने की इच्छा नहीं है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग है ना, इसलिए मुझे जाना ही पड़ेगा। पर मैं जल्दी आ जाऊँगा, शाम को बाहर जाएंगे घूमने, बाय। बेला को बिना कुछ कहे रोहित ने उसे गले से लगा लिया और उसके माथे को चूम कर चला गया। बेला झट से बाहर आई। किचन से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही थी और वह जब वह बाहर आई तो पापा जी की थाली में इडली बड़े दिखाई दे रहे थे। सांभर से बहुत अच्छी महक आ रही थी, लेकिन वह पैकेट से सांभर नहीं निकाल पाए। यह लोग कंटेनर कंटेनर में ठीक से क्यों नहीं दे सकते? अगली बार कंटेनर घर से ही दे देना। और इस घर में मुझे एक चम्मच भी नहीं मिलता, पापा जी बोले। रुकिए जी आप ज़रा, मैं निकाल देती हूँ, नहीं तो आप सब सांभर नीचे फर्श पर गिरा दोगे, मेरा काम बढ़ा दोगे। और आपके सामने ही तो है चम्मच, आपको तो कुछ कैसे नहीं मिलता क्या पता। एक काम करो आप, यह प्लेट लेकर टेबल पर बैठो, मैं देती हूँ सांभर और चटनी निकाल कर। और धीरे बोलो जरा, बहू कभी नहीं सोती इतनी देर तक, आज सोई है तो शांत रहे, नहीं तो आपकी आवाज़ से उठ जाएगी वह। बहू जब उठेगी तब दूंगी गर्म करके उसे भी, यह उसका मनपसंद नाश्ता है। बेला आश्चर्य से यह सब देख रही थी। अरे बहू उठ गई तुम? क्यों उठी? चलो अच्छा हुआ उठ गई। तुम्हारे पापा जी तुम्हारे मनपसंद का बड़ा सांभर लाए हैं, गरम गरम खा लो, फिर बाद में चाय पियेंगे साथ में। माँ जी ने बोला।
माँ जी ने बेला को टेबल पर बिठाया। पाखी कहाँ है, दिखी नहीं? बेला ने पूछा। अरे बहू, मैं उसे स्कूल बस में बैठा कर आया हूँ। गई वह स्कूल, होशियार हो गई है अब अपनी पाखी। जल्दी जल्दी करती है सब अपने काम, तकलीफ नहीं देती अब वह। हाँ, बैग बहुत भारी है, पर उसकी वे वे लोग यह नहीं समझते कि बच्चे पर इतना बोझ नहीं डालते। मुझे क्या बोली वह पता है? बोली, दादाजी मैं बिग गर्ल हो गई हूँ अब और गुड गर्ल भी। अब मैं आ जाऊंगी अकेली घर पर, आप मत आइएगा मुझे लेने के लिए। दादाजी पोती की प्रशंसा में मगन थे। हाँ हाँ, मेरी बेटी समझदार हो गई है। सिर्फ दूध पीने को नाटक करती है, लगातार बड़बड़ करती रहती है। बस खाना ही ठीक से नहीं खाती। अन्नपूर्णा उसके पेट में है, इतनी ऊर्जा कहाँ से आती है क्या पता। अरे बेला, खाओ तुम बड़ा सांभर, ठंडा हो जाएगा। और चिंता मत करो तुम, मैंने पाखी को पराठा बना के दिया है। छोटा सा खाया उसने और टिफिन में भी ले गई। माँ जी बोली। क्या पापा जी? माँ जी, मुझे उठाना चाहिए था ना, आपने क्यों किया सब काम? जाने दो, खाने में क्या बनाऊं? बेला ने अपराध बोध से कहा। बेला तुम कुछ मत करो, तुम्हारी बीसी है ना, आज जो आज तुम मस्त मौज करो। हमारे पड़ोसी में वह चंदा आती है ना खाना बनाने के लिए, उसे बेला बोला है मैंने आज से रोटी बनाने के लिए, बाकी का मैं कर लूँगी। तुम कितना काम करोगी अकेली? तुम्हारी क्लास, पाखी का होमवर्क, बाहर के काम, या रोहित भी कुछ काम करके मदद नहीं करता। तुम्हें सबके पीछे पीछे दौड़ना पड़ता है। अब आराम किया करो तुम। नहीं तो ऐसा करो ना, तुम और रोहित चार दिनों के लिए घूमने चले जाओ। बहुत दिन हो चुके हैं वैसे भी तुम दोनों कहीं नहीं गए हो। पाखी को यहाँ यहीं रहने दो, हम संभाल लेंगे उसे। आपको आपको भी एक दूसरे का साथ वक्त बिताने की ज़रूरत है। माँ जी बोली। नाश्ते के बाद माँ जी ने चाय बनाई और तीनों ने बातें की और चाय पी। बेला का दिन अच्छा गया। बीसी की सहेलियों के साथ मस्ती की। कल उसका खास दिन था, लेकिन आज उसका जन्मदिन उसकी सहेलियों ने मनाया, उस वजह से वह कुछ ज़्यादा ही खुश थी। रोहित जल्दी घर आऊँगा ऐसा बोला था, पर आया ही नहीं।
दोस्त की आज पार्टी थी और वह देर से आने वाला था। माँ जी और पापा जी सो गए। पाखी को लेकर बेला भी सो गई। कुछ समय बाद बेला को बहुत आवाज़ सुनाई देने लगी। वह अचानक उठ गई। पाखी उसके बाजू में नहीं थी। वह डर गई और हॉल में आई। हर तरफ अंधेरा था और अचानक रोशनी आ गई। हैप्पी बर्थडे टू you, अचानक जोर से बोले। माँ जी, पापा जी, रोहित सब हंसकर उसे विश कर रहे थे। पाखी ने दादी की मदद से सुंदर केक बनाया। बेला ने केक काटा और सबको खिलाया। सभी खुशी के मारे सो गए। फिर बाद में सुबह बेला उठकर देखती है तो पास में सुंदर सा ग्रीटिंग कार्ड था। उसके बेटी पाखी ने खुद के छोटे हाथों से बनाया था वह कार्ड। देखकर बेला बहुत खुश हुई। उतने में एक बड़ा टेडी बियर चलते हुए उसके पास आ गया। सरप्राइज मम्मा, यह मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल लिया है, मेरे पिगी बैंक में से सेविंग करके। बेला को गले लगाकर उसकी लाडली बेटी बोली। बेला की आँखों से खुशी के आँसू छलक पड़े। अब रोहित की बारी थी। उसने बेला से कहा वह अपनी आँखें बंद कर ले और उसके लिए लाया हुआ खूबसूरत हीरो का हार उसके गले में डाल दिया और उसे आईने के सामने खड़ा कर दिया। वाह, अब सच में वह हार कितना खूबसूरत लग रहा है, सुंदर लग रही है मेरी रानी, लगता है जैसे तुम्हारे लिए ही बना है, रोहित ने खुशी से बोला, गले लगा लिया। तभी बेला कुछ कहने ही वाली थी कि माँ जी पापा जी आ गए। यह दुनिया की सबसे अच्छी बहू रानी के लिए, मतलब हमारी बेटी के लिए है। माँ जी पापा जी ने कश्मीर का टिकट बेला के हाथों में रखा और बेला उनके पैर पैरों पर आशीर्वाद लेने के लिए झुकी, लेकिन माँ जी ने उसे गले लगा लिया। पापा जी ने सर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया। यह क्या माँ जी पापा जी, इतना बड़ा सरप्राइज, वास्तव में इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं थी। और हम सिर्फ हम दोनों ही क्यों जाएँ? बेला ने उत्साह से कहा। नहीं नहीं, हम बूढ़े लोग क्या करेंगे वहाँ, वैसे भी आप दोनों को इसकी ज़्यादा ज़रूरत है और हम पाखी का भी अच्छे से ख्याल रखेंगे ताकि आप दोनों फुल एंजॉय कर सकें। वह सेकंड की हनीमून क्या बोलते हैं ना वो, आप जाओगे हम चले जाएँगे। पापा जी ने धीरे से रोहित को आँख मारी। बेला और रोहित दोनों शर्मा गए। चलो पैकिंग करो, आपको कल सुबह निकलना है और आज क्या क्या खाना बनाना है, आज बेला की पसंद का माँ जी ने फरमान किया। दिन आनंद में गया। शाम को बेला की आरती करके माँ जी पापा जी ने उसे ढेर सारा आशीर्वाद दिया। बेला इस प्यार से पूरी तरह अभिभूत थी। पूरी तैयारी हो गई थी।
कल सुबह जल्दी जाना है, इसलिए बैग भर कर रोहित बेला तैयार थे। कश्मीर के सपने देखकर बेला को कब नींद आ गई वह उसे समझ में नहीं आया। दोनों कश्मीर पहुँच गए जैसे स्वर्ग ही हो। कितना खूबसूरत था सब कुछ। रोहित बेला सब भूलकर एक दूसरे में खो गए थे। यही यह हँसी वादियाँ, ये खुला आसमां। रोहित गाना गा रहा था और बेला जैसे नई नवेली दुल्हन की तरह शर्मा रही थी। एक दूसरे के ऊपर बर्फ़ के गोले फेंक कर छोटे बच्चों जैसे दोनों मस्ती कर रहे थे। दोनों आज आइस स्केटिंग के लिए आए थे। बर्फ़ में ठीक से खड़े होने में असमर्थ बेला एक दूसरे को ठीक करने के दौरान अपना संतुलन खो बैठी और वह ज़ोर से गिर गई। आँखें खोल कर देखती है तो क्या, उसके बेड के ऊपर से वह गिर गई थी। बाजू में रोहित सोया हुआ था, मतलब वह सपना था। इतने में बेला बजी, दूध वाला आया होगा। वह बाहर आए। उतने में उसकी सास उससे बोली, अरे बेला, हर रोज़ कैसे देर से उठती हो तुम? पंद्रह मिनट देर हो गई आज तुम्हें। जल्दी करो, अब चाय बनाओ और नाश्ते में कुछ अच्छा नमकीन बनाओ और मेरी सहेली आने वाली है, आज कुछ अच्छा खाना बनाओ उसके लिए। और हाँ, घर पर ही रहना, आज कहीं बाहर मत जाना। माँ जी की रोज़ की कटकट चालू हो गई और बेला सचमुच सपने से हकीकत में आ गई। हमेशा की तरह हर कोई उसका जन्मदिन भूल गए थे। रोज़ रोज़ की भाग दौड़, घर के काम काज, सास के ताने, ससुर की फरमाइश, पति की धुन पर नाचने और बेटी की लीला देखने में वक्त उसका कब दिन खत्म होता था वह उसे भी समझ में नहीं आता था। ज़िंदगी भर दिन खराब करने लगी, लेकिन कल उसने बहुत अच्छा दिन जिया। लेकिन इस एक रात के मीठे सपने में उसने इतने खुशनुमा पल जिए थे जो उसके लिए क्या कम था। मन में उस कश्मीर का सपना साकार होने की प्रतीक्षा में वह काम करने लगी। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.